Quilted का क्या आर्थ होता है या आज किस वीडियो में सीख लेते हैं Quilted का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है एक तो जिसको quilt किया गया हो उसको हम quilted कह सकते हैं इसके इलावा quilted जो है वो quilt का past tense और past participle होता है यानि कि quilt की ही second और third form होती है quilted और quilt का मतलब होता है रजाई बनाना, दो तहों को जोड़ना, रजाई की तरह सीलना या तोशक बनाना जैसे कि अगर आप यह कहना चाहें कि उसने रजाईदार साटन जैकेट पहनी थी तो आप कहेंगे he wore quilted satin jacket या अगर आप यह कहना चाहें कि उधार के पैसे उसकी पेटी में लपेटे हुई थी तो आप कहेंगे the borrowed money was quilted in his belt या अगर आप यह कहना चाहें कि उसकी मा ने उसके लिए एक सूती गदेदार अनारक बनाया तो आप कहेंगे his mother quilted a cotton padded anark for him अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतु बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें